नमस्कार, EXAM HAPPY BY JHARKHAND channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी sahaykadhyapकों के आकलन परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो दोस्तों हम बताते चले, यदि आप jharkhand में sahaykadhyapkaraaklanpariksha की तैयारी में 101% सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको हम बता दें यहाँ पर तैयारी जो है आपको पाठ्यक्रम पर आधारित सारे प्रश्नों को करना होगा। अब हम आपको बता देते हैं, आपको जाना है दिल्ली और आपने पकड़ लिया है बनारस का ट्रेन, तो आप पीछे ही रह जाओगे, ठीक है, आगे नहीं जा पाओगे। तो उसी तरह से आप लोग क्या कर रहे हैं कि पाठ्यक्रम पर आधारित एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के प्रश्नों को तो पढ़ ही नहीं रहे हैं और सिर्फ यहाँ पर बाजारू चीज़ें लेकर के पढ़ रहे हैं और सिर्फ दूसरे चैनल से जा करके एसएससी और जेएसएससी के क्वेश्चंस को आप देख रहे हैं। यहाँ से कुछ नहीं होने वाला है, आप जहाँ के तहाँ ही रह जाएंगे। आपको करना क्या है, तो आप अगर नहीं भी जुड़ते हैं किसी से तो आप सिर्फ टेक्स्ट बुक को पढ़िए। देखिए जैक ने स्पष्ट कह दिया है कि पाठ्यक्रम पर सारे आधारित प्रश्नों को ही पूछा जाएगा। अब इसके बाद भी बहुत से लोगों का कहना है कि पाठ्यक्रम का सिलेबस दिया है क्या, तो पाठ्यक्रम का सिलेबस है, जैक की किताब बनी हुई है, जैक ने ही किताब को दिया है, तो आपको पाठ्यक्रम देखना है। तो आप सही ट्रेन को पकड़ें, सही जगह पर जाएं और सही रणनीति में सही समय पर तैयारी करें, नहीं तो सब कुछ धरा के धरा रह जाएगा। तो आपको हम बता देते हैं, यहाँ पर इस चैनल पर यदि आप जुड़ते हैं तो आपको सब कुछ मिल रहा है, वही जो जैक मॉडल पर आधारित है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ 501 रुपये में जुड़ करके आप यहाँ पर सारे पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्नों को देख सकते हैं और जैक मॉडल पर आधारित प्रश्नों को देख सकते हैं, जो कि कहीं भी किसी भी और किसी भी चैनल पर यह उपस्थित नहीं है। अब आपकी बारी है कि आप क्या डिसाइड करते हैं। अगर डिसाइड करते हैं तो अभी हमारे मोबाइल नंबर पर संपर्क कीजिए और यहाँ पर जुड़ जाइए, जिससे कि आपको किसी भी प्रकार का धोखा ना हो और आप यहाँ पर आकलन परीक्षा में पास करके एक दिन अस्थायी शिक्षक बन सके। तो।
तो हम आप लोगों के लिए एक और क्लास यहाँ पर एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक का लेकर के उपस्थित हो गए हैं, जो क्लास सेवन का होगा और एक्सरसाइज फाइव इतिहास का। तो यदि आप jharkhand में किसी भी प्रकार का एग्जाम कंडक्ट कर रहे हैं मेरे प्यारे शिक्षक बंधु, तो आपको हम बता देते हैं एनसीईआरटी ही आपका एक राज है जो आपका किस्मत का दरवाजा खोल सकता है और आपके सभी परीक्षाओं में पास करवा सकता है। तो हम आपके लिए यहाँ पर हाथ से लिखा हुआ नोट्स डेली लेकर आ रहे हैं। यदि आप आकलन परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो यह नोट्स आपके लिए सभी प्रैक्टिस सेट के बनिस्बत सबसे अच्छा है, इसलिए आप यहाँ से केवल और केवल तीस रुपये में हिस्ट्री का नोट्स हमारे यहाँ से परचेज करके हिस्ट्री का पूरा पढ़ सकते हैं और यहाँ से 45 मार्क्स आप उठा सकते हैं। तो आप अभी का भी वीडियो देखने के बाद हमारे मोबाइल नंबर पर तुरंत संपर्क करें और यहाँ से हिस्ट्री के सारे एनसीईआरटी नोट्स टेक्स्ट बुक का बना हुआ, जैसा कि जैक का कहना है, उसके आधार पर तैयार किया गया है और सभी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप सभी अवश्य देख लेंगे। चलिए देखिए प्रश्न है, महाराष्ट्र के एलोरा में निर्मित कैलाश मंदिर का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? कृष्ण प्रथम, नागार्जुन, कृष्ण द्वितीय या कोई नहीं। तो देखिए महाराष्ट्र में जो एलोरा का मंदिर, एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण कराया गया है, उसके जो निर्माण करने वाले हैं वो कृष्ण प्रथम थे। कौन थे? कृष्ण प्रथम। देखिए इसका नोट्स भी हमने तैयार कर दिया है आप सभी के लिए। राष्ट्रकूट के राजा कृष्ण प्रथम के द्वारा महाराष्ट्र के एलोरा मंदिर का निर्माण कराया गया और इसमें भगवान शिव की मूर्ति है, ठीक है। तो बहुत बार पूछा गया है राष्ट्रकूट के राजा कृष्ण प्रथम के द्वारा महाराष्ट्र में किस मंदिर का निर्माण कराया गया है, तो महाराष्ट्र के एलोरा मंदिर का निर्माण कराया गया है और इसमें भगवान शिव की मूर्ति है। तो देखिए जितना प्रश्न आप देख रहे हैं सभी आए हुए हैं, ठीक है। एलिफेंटा की गुफा किसके द्वारा निर्मित कराया गया है? एलिफेंटा की गुफा किसके द्वारा निर्मित कराया गया है, ठीक है। राष्ट्रकूटों के द्वारा, चंदेलों के द्वारा, पल्लवों के द्वारा या कोई नहीं। तो देखिए अजंता और एलिफेंटा, ठीक है, अजंता और यहाँ पर दूसरी बात कर लीजिए एलोरा ना, एलोरा और एलिफेंटा का जो है राष्ट्रकूटों के द्वारा यहाँ पर निर्माण कराया गया है, तो इसका राइट आंसर होगा राष्ट्रकूट। लिंगराज मंदिर कहाँ है? बहुत बार, एक लाख बार ये प्रश्न पूछ दिया गया, आपको बता दे रहे लिंगराज मंदिर कहाँ है? भुवनेश्वर, उड़ीसा, बिहार, पश्चिम बंगाल या उत्तर प्रदेश। तो लिंगराज मंदिर कहाँ है? तो भुवनेश्वर में है, उड़ीसा में है। देखिए लिंगराज मंदिर का निर्माण ग्यारह सौ ईस्वी में गंग शासक के द्वारा कराया गया था, ठीक है। कौन शासक? गंग शासकों के द्वारा करवाया गया है। कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार या उत्तर प्रदेश। ये भी प्रश्न एक हज़ार एक बार पूछ दिया गया है, आपके परीक्षा में हो सके आ जाए, इसलिए आप सभी हिस्ट्री सेक्शन के अंतर्गत जो भी तैयारी कर रहे हैं आप यहाँ से नोट्स लेना नहीं भुलाएंगे, क्योंकि कम प्रश्न में अधिक प्रश्न यहाँ से आपके एग्जाम में भिड़ेंगे ही भिड़ेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। तो आप अभी कभी जरूर नोट्स और पीडीएफ सारे जो है हिस्ट्री के बन के तैयार है, आप परचेज करेंगे। कोणार्क का सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार या उत्तर प्रदेश। तो कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है वो आपका उड़ीसा में स्थित है। चलिए देखेंगे, इसका नोट्स बनाया हुआ है। इस मंदिर का निर्माण नरसिंह देव प्रथम बारह सौ अड़तीस से बारह सौ चौसठ द्वारा कराया गया था। यह मंदिर भगवान सूर्य को समर्पित है और इसमें सात घोड़ों द्वारा रथ खींचते हुए दिखाया गया है। दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, राजस्थान का माउंट आबू या कोई नहीं। यह भी प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, जो कि देखिए आपका टेक्स्ट बुक से ही निकल रहा है। तो सारे प्रश्न टेक्स्ट बुक से ही आने वाले हैं, बस आवश्यकता है टेक्स्ट बुक को पढ़ने की, बाकी किसी प्रैक्टिस सेट को ना देखें, अन्यथा आपका समय भी चला जाएगा और रिजल्ट भी खराब होने वाला है, ठीक है। इसलिए टेक्स्ट बुक को अवश्य देखें। दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान के माउंट आबू में स्थित है। देखिए यहाँ पर नोट्स दिया हुआ है, राजस्थान के माउंट आबू में स्थित दिलवाड़ा का जैन मंदिर का निर्माण सोलंकी शासकों द्वारा ग्यारहवीं से तेरहवीं शताब्दी में करवाया गया था। यह मंदिर सफेद संगमरमर से निर्मित है, ठीक है। दिलवाड़ा का मंदिर माउंट आबू राजस्थान में है और यह सफेद संगमरमर से निर्मित है। राज राजेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तिमल, तमिलनाडु, बिहार या उड़ीसा। तो राज राजेश्वर मंदिर तमिलनाडु में आपका स्थित है। राज राजेश्वर मंदिर को ही बृहदेश्वर मंदिर का कहा दर्जा दिया गया है, कहा जाता है। और राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो राजराज प्रथम ने, राजराज द्वितीय ने, राजराज तृतीय कोई नहीं, तो राजराज प्रथम ने इस मंदिर का निर्माण कराया है। तो देखिए राजराजेश्वर मंदिर तमिलनाडु के तंजौर में स्थित है और इसका निर्माण चोल शासक राजा राज प्रथम ने करवाया था। इसे बृहदेश्वर मंदिर भी कहा जाता है और यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है।
विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़, मेहरौली, बिहार या कोई नहीं। तो विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़, मेहरौली या बिहार। तो विजय स्तंभ जो है आपका स्थित है चित्तौड़गढ़, ठीक है। कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़। विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ राजस्थान में स्थित है, जिसको मेवाड़ शासक राणा कुंभा ने बनवाया था। कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने प्रारंभ किया? देखिए कुतुब मीनार दो, दो शासकों के द्वारा किया गया, एक शासक ने पूरा नहीं कर पाया था। तो कुतुब मीनार का निर्माण कार्य प्रारंभ किसी और ने करवाया और उसका पूरा जो है कार्य किसी और के शासन में हुआ। तो कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने प्रारंभ किया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन या फिरोज खिलजी। तो कुतुब मीनार का निर्माण कार्य का प्रारंभ कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। और कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने पूरा किया? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन या फिरोज खिलजी। तो कुतुब मीनार का निर्माण जो है कार्य का प्रारंभ कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा किया गया, लेकिन इसका जो कहिएगा निर्माण कार्य पूरा किसके द्वारा किया गया? तो इल्तुतमिश के द्वारा किया गया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है नोट्स आप सभी के लिए जरूर परचेज कीजिए। कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने चिश्ती सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के स्मृति में शुरू कराया, लेकिन उसका निधन हो गया और उसके निधन के बाद इल्तुतमिश गद्दी बैठा और उसी, उसी ने इस कार्य को पूरा किया। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण किसके द्वारा किया गया? बलबन, इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक और कोई नहीं। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद बहुत बार आ गया है और इसका राइट आंसर है देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक। कौन है? कुतुबुद्दीन ऐबक। अलाई दरवाजा का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? देखिए ये जेटेट में भी आया हुआ था और आपको लग रहा था कि कहाँ से आया है, आपकी किताब का ही है। अलाई दरवाजा का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया? कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, इल्तुतमिश या बलबन। तो अलाई दरवाजा का निर्माण जो कराया गया वो देखिए आपका अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा करवाया गया है। बलबन का मकबरा कहाँ स्थित है? दिल्ली, राजस्थान, तमिलनाडु या कानपुर। तो बलबन का मकबरा जो है वो आपका, आप बलबन का मकबरा आपका दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में। बलबन का मकबरा दिल्ली में स्थित है, जिसको बलबन के द्वारा खुद बनवाया गया था। भारत में मकबरा शैली का जन्मदाता माना जाता है किसको? मकबरा शैली का जन्मदाता किसको माना जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, बलबन या खिज्र खां। तो भारत में मकबरा शैली का जो जन्मदाता माना जाता है वो आपको इल्तुतमिश को माना जाता है। किसको माना जाता है? इल्तुतमिश को मकबरा शैली का जन्मदाता माना जाता है। गोल गुंबद कहाँ स्थित है? एक हज़ार एक बार प्रश्न आया है कि गोल गुंबद कहाँ स्थित है? कर्नाटक में, तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में या उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो गोल गुंबद जो आपका स्थित है वो देखिए बीजापुर में है और बीजापुर किस जगह पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है, ठीक है। तो गोल गुंबद बहुत बार आप सिर्फ देखिएगा बीजापुर दिया हुआ रहेगा, तो बीजापुर अगर दिया हुआ है तो बीजापुर मारिएगा। बीजापुर अगर स्थान का नाम नहीं दिया हुआ है, अगर यहाँ पर राज्य का नाम दिया हुआ है तो वो कर्नाटक में देना है। किसमें देना है? कर्नाटक में है। हुमायूं का मकबरा कहाँ स्थित है? आगरा में, दिल्ली में, तमिलनाडु में या उड़ीसा में, ठीक है। तो हुमायूं का मकबरा जो है आपका दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में। हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया? हमीदा बानो बेगम, रुखसाना बेगम, हफजाना बानो बेगम, कोई नहीं। तो हमीदा बानो बेगम ने हुमायूं का मकबरा बनाया। हुमायूं का मकबरा भारत का पहला मकबरा है जो दोहरी गुंबद का है। इसे ताजमहल का पूर्वगामी भी कहा जाता है।
इस मकबरे में पहली बार चार बाग पत्ती का प्रयोग किया गया है। हुमायूं का मकबरा में चार बाग पत्ती का प्रयोग किया गया है। बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? एक लाख बारी प्रश्न पूछ दिया गया, एकदम बहुत एम बी बी आई है, इसको देख ही लीजिएगा आप लोग, आपका टेक्स्ट बुक का ही है। बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? दिल्ली, आगरा, फतेहपुर सीकरी या जयपुर। तो बुलंद दरवाजा जो है आपका फतेहपुर सीकरी में स्थित है, आपका टेक्स्ट बुक का है और एक हज़ार से ज़्यादा बारी प्रश्न पूछा गया है जी, आप सभी जरूर देख के जाइएगा, नहीं तो पछतावा हो जाएगा। बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया? बाबर ने, हुमायूं ने, अकबर ने या शाहजहां ने? तो बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया यहाँ पर पूछा गया, ठीक है। तो बुलंद दरवाजा फतेहपुर सीकरी दरवाजा फतेहपुर सीकरी में है और फतेहपुर सीकरी में अकबर के द्वारा बनवाया गया है, ठीक है, अकबर के द्वारा, और किसके? तो गुजरात विजय के उपलक्ष्य में करवाया गया है। यह दरवाजा 134 फीट ऊंचा है और भारत में निर्मित सबसे ऊंचा प्रवेश द्वार है। इसके निर्माण में लाल एवं बलुआ पत्थर का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर शीट को आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा, ये जो है यहाँ पर गलत हो गया है, ये ए नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा आपका सी आंसर होगा, आप सभी करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला है, अगला प्रश्न है, दिल्ली में लाल किला का निर्माण किसने किया? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या बाबर, ठीक है। तो दिल्ली में लाल किला का निर्माण किसने किया? तो इसका राइट आंसर आपका शाहजहां, ठीक है। तो इसका नोट्स भी बना हुआ है, देखिए शाहजहां ने यहाँ पर लिखा हुआ है, शाहजहां ने दिल्ली में लाल किला का निर्माण कराया था। यह लगभग नौ वर्षों में तैयार हुआ था। किले को लाल बलुआ पत्थर से निर्मित किया गया है और मुगलों द्वारा निर्मित यह अंतिम किला था, ठीक है। मुगलों द्वारा निर्मित अंतिम किला है यही लाल किला ना। अगला है, जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या बाबर। तो जामा मस्जिद है तो ये शाहजहां के द्वारा करवाया गया है। जामा मस्जिद दिल्ली के लाल किले के समीप एक ऊंचे चबूतरे पर स्थित है। यह भारत की विशालतम मस्जिद है। इसका निर्माण भी शाहजहां ने ही करवाया है। ताजमहल कहाँ स्थित है? दिल्ली, आगरा, जयपुर या कोलेश्वरी। बहुत बार स्थित है कि ताजमहल कहाँ स्थित है, तो आज का राइट आंसर है आगरा। ताजमहल किस नदी के तट पर स्थित है? एक हजार एक बार प्रश्न पूछा गया है। गंगा नदी, यमुना नदी, ब्रह्मपुत्र नदी या भागीरथी, ठीक है। तो आगरा किस नदी किनारे स्थित है? जमुना। तो इसलिए ताजमहल किस नदी किनारे स्थित होगा? तो जमुना नदी के किनारे स्थित होगा। विश्व के सात आश्चर्यों में से एक किसको माना जाता है? ताजमहल को, लाल किला को, मोती मस्जिद को या गोल गोल गुंबज को। तो विश्व के सात आश्चर्यों में से एक आश्चर्य माना जाता है ताजमहल को। किसको माना जाता है? ताजमहल को। ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? ताजमहल का निर्माण किसने करवाया? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या औरंगजेब। तो ताजमहल का निर्माण जो है शाहजहां के द्वारा करवाया गया है। ताजमहल का निर्माण किसकी यादगार में करवाया गया है? अकबर, बीरबल, मुमताज महल या मोहम्मद गिरी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुमताज महल की याद में करवाया गया है। ताजमहल का निर्माण शाहजहां ने अपनी प्रिय पत्नी मुमताज महल की स्मृति में करवाया था। ताजमहल का निर्माण 1631 ईस्वी में प्रारंभ हुआ तथा सोलह सौ तिरपन ईस्वी में समाप्त हुआ, अर्थात 22 वर्षों में यह बन करके तैयार हुआ था।
ताजमहल का प्रमुख स्थापत्यकार कौन था? उस्ताद विवेक बल, उस्ताद शरीफ खान, उस्ताद अहमद लाहौरी या कोई नहीं। तो ताजमहल का प्रमुख स्थापत्यकार जो था वो था आपका उस्ताद अहमद लाहौरी, यानी शाहजहां ने उस्ताद अहमद लाहौरी को नादिर उल अस्र की उपाधि दिया गया था। मोहम्मद ईसा खां मुख्य मिस्त्री या निर्माता था। तो इस तरह से आप देखिए हिस्ट्री सेक्शन हो, ज्योग्राफी सेक्शन हो, जो भी हो, सभी का यहाँ पर आपको जो है एनसीईआरटी का नोट्स दिया जा रहा है जो आपके टेक्स्ट बुक पर है, और जैक के द्वारा भी कहा गया है कि पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्न होंगे। तो आप सभी यहाँ पर हिस्ट्री का नोट्स अवश्य परचेज कर लेंगे और एक बार अवश्य पढ़ लीजिएगा। वीडियो के अंत तक जुड़े रहे, धन्यवाद।